मासूम के साथ दरंदगी दिखाने वाले को पहचाया गया सलाखों के पीछे आना मजोला के 6.0.00 लाकडी फाजलपूर में दो दन पूर्व दिल दहला देने वाली घटना प्रकाश में आई थी रिसमें दरंदे ने 6 साल की मासूम बच्ची के साथ दरंदगी दिखाते हुए उसे घायल कर दिया था SSP बबलु कुमार ने घटा को गंभीता से लेते हुए SSP सिटी अकलेश पदौरिया को नडेश दिये थे कि किसी भी हाल में इस वारदात को अंजाम देने वालों को तलाश कर उसे जल्द से जल्द गिरफतार करें SSP सिटी ने लापनी फाजल पूर्ट चौकी इंचार्ज बलेंडर सिंग यादव को पूरी तरह से बच्ची के साथ दुशकर्म करने वाले की खोज में लगा दिया था जौकी पुषकरणग ने बच्चे के पूरी तरह होश में आने पर जब आसपनोस के लोगों के बारे में पुछताच की तो बच्ची ने पड़ोस के ही मुकेश को पहचानते हुए पूरी घटना की जानकारी दी मुकेश तलक किनारे खेल रही मासूम को अपने घर में ले गया और उसके साथ दरंदी की दिखाते हुए उसे खायल कर दिया चौकिन चार्ज बलेंदर सिंग यादव ने फोरण दरंदे को गरफतार कर लिया और थाना मंचूला बिचपा दिया चौकिन चार्ज ने बताया कि आरोपी मुकेश के खिलाफ कंभीर धराओं के साथ पोस्को भी लगाई गई है उसे नाले के समक्ष पेश किया गया जहां से उसे जेल भीच दिया गया है